दक्षणी लेबनान से सटा उत्री इसराइल हिजगुला के हमलों की आग में जल रहा है। लगातार एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं। दरसल इस बार हिजगुला ने कैला बैरिक्स में बने इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पर ताबर तोड तरीके से बंबारी की है। साथ ही जारिद बैरिक्स के पास अबुदाजा हिल और तालेत अलकरंतीना में इसराइली सैने की खठा हो रहे थे जिन पर हिजगुला ने मौका पाते ही हमला कर दिया। हिजगुला का कहना है कि उसने कबजे वाले कफार चौबा में भी रोइशत अलाम में IDF पर रॉकेट प्रोपेल्ड हत्यारों से हमला किया है। हिजगुला का ये भी कहना है कि उसने अलमर्ज में भी गोला बारूद बरसाया है। सबसे बड़ी बात ये है कि इन हमलों से पहले हिजगुला ने इसराइल की गोलन ब्रिगेट के हेड़कौर्टर्स पर एक बहुत बड़ा ड्रोन अटेक किया था ये हमला शारगा बैरेक्स की इजोग 621 यूनिट में बने गोलानी ब्रिगेट्स के हेड़कौर्टर पर हुआ था यहाँ पर हिजगुला ने कामी केज ड्रोन्स का एक जथा फायर कर दिया था जो सीधे अपने टार्गेट पर जाकर गिरा था इस हमले को लेकर हिजगुला का कहना है कि ये अटेक एक दम सटीक रहा है और इस अटेक में IDF को भारी नुक्सान भी हुआ है वहीं दूसरी तरफ इस हमले के अलावा रोईसत अलाम साइट पर हिजगुला ने इसराइल के बक्तरबन वहनों पर गाइड़ेड मिसाइले भीदा गी है हिजगुला के मुताबिक ये मिसाइले सीधे IDF के वहनों पर जागिरी जिसमें चालक दल या तो मारा गया या फिर घायल हुआ है हिजगुला ने इस हमले को लेकर एक बयान भी जारी किया है जिसमें उसने कहा कि पहले तो उसने कबजे वाले शीबा फार्म्स में IDF पर निगरानी रखी और जैसे ही इसराइली सेना की गाड़ियां हमले वाली जगा पर पहुँची तो उनके उपर अटेक कर दिया गया वहीं इसराइली सेना ने भी माना है कि पश्चमी अलजलील में हुए ड्रोन हमले में उसके छे जवान घायल हुए हैं IDF के मुताबिक ड्रोन्स का मलबा कैला बेस के आसपास गिरा है वहीं इसराइली मीडिया का कहना है कि रूट नंबर चार के पास दक्षणी नहारिया में कुछ सेटलर्स भी घायल हुए हैं और इसी इलाके में इसराइली इंटरसेप्टर मिसाइल आकर गिरी हैं इसराइली मीडिया के मुताबिक इस घटना में कम से कम 19 लोग घायल हुए हैं और इन में से एक व्यक्ती गंभीर रूप से घायल हुआ है मीडिया रिपोर्स के मुताबिक इन सभी घायलों को नहारिया के गेलेली मेडिकल सेंटर में भरती कराया गया है भरती कराये गए लोगों में 17 लोग मामूली रूप से चोटिल हुए है और बड़ी बात यह है कि अब IDF ने भी मान लिया है कि इसराइल की एक इंटरसेप्टर मिसाइल फेल होकर नीचे गिरी थी जिससे ये इलाका प्रभावित हुआ है मैं हिजगुला के कई ड्रोन नहारिया और आर्मी बेस में जाकर फटे हैं जिन से भारी नुकसान हुआ है